यही तो समस्या है, मैं आपको क्या बता दूँँ, आप किसी का निमंतरन करो, पूछेगा वे कहा जा रहे हो, कहे भोजन करने जा रहे हैं, किस के आने, निमंतर, देख लेना नहीं जेहर खिला दे तूंको, समझ लेना, नहीं भोजन के चक्र में मरे मिलो, भर दिया का नहीं भर दिया है ये नास्तिक लोग हैं इन्ही को कहते हैं नास्तिक लोग इस तरह की बात सोचना कहना है जाकरे किसी ने काम भर दिया और कहा कि सुनिये महाराज राम के उपर आक्रमन होने वाला है आयुद्या का पूरा समाध धलवल के साथ भरत के नेत्र तुम्हें चल रहा है और आक्रमन होने वाला है निसाद राजने का आक्रमन है घात रोक दो जाओ गंगा पार नकर पावे महरा है घात रोको होय सजोय लंप रोक हूँ भाटा ठात हो सकल मरक ठात निसाद राजने का सबसे पहले घात रोको कोई भी नागरी का युद्धा का गंगा पार न करने पावे और सुचना पहुचा दो जहां जहां भी सीमा है हमारे राजी की वहां के घात सभी रोक दिये जाए राजी की जहां जहां सीमा है सारे घात रोक दिये जाए ये गंग बहुत बड़ी समस्या आ रही कि नहीं आ रही है अनावस्थक रूप से समस्या पैदा करा दी लोगों ने कि नहीं करा दी ये कहां से पहुंच गिया कान में भर दिया जाकर के हैं कि वो सेना लेकर के आ रहे हैं युद्ध करने जा रहे हैं राम जी से किसी ने कान भर दिया अ आज सत्संग के द्वारा चेताओं नहीं मिल रही है, कही गाउं के लोग यहां बैठे हुए हैं, इस प्रशंग से प्रेड़ना लें, भरत चरित्र से प्रेड़ना लें, कि भरत चरित्र के माध्यम से हम हर गाउं की समस्या का समाधान कैसे करें, कौन सी सूजबूज के साथ गाओं की समस्या का समाधान होना चाहिए क्योंकि गाओं की सबसे वड़ी समस्या यही है विरोध, आपस का विरोध, आपस का संगर्ष जिससे सम्मान भी जाता है और धन भी जाता है बोलो जाता है कि नहीं कभी-कभी तो ऐसी कंडिशन हो जाती है कि सम्मान भी चला जाता है धन भी चला जाता है और शरीर भी चला जाता है क्यों भै ऐसी भी कंडिशन पैदा हो जाती कि नी हो जाती इतनी जादा मुर्खता हो जाती है इतनी जादा समस्या पैदा हो जाती है तो बोलो इमानदारी से विचार करना विचार करने की जरूरत है बुद्ध जीवी सतसंगी को हम बुद्ध जीवी मानते हैं जो सतसंग में बैठ गया है निश्चत रूप से उसको हम बुद्ध जीवी मानते हैं क्योंकि सतसंग में वो ही आएगा जो सतसंग का प्रेमी होगा वैसे तो नहीं आ पाएगा जो सफसंग का प्रेमी होगा जागर की कह दिया कि घाठ रोको रास्तावंद कर दो और सन मुखेलो है भरत सन ले मूँ और जीयत न सुरसरी उत्रन देऊ हों निशा и जिन्धा हैं तब तक भरत को गंगा पार नहीं करने देंगे सेना से को तयार हो जाओ सेना तयार हो गई राजा आदेश कर रहा है तो सेना نے अपनी तलवार रहे हैं बड़े बड़े अस्त सच्त सब तयार कर लिए और सब हाथमें लेकर तयार हो गई साउधान जा रहे थे श्री राम के चल्णों में समर्पन करने के लिए लेकिन संगर्ष होने वाला है बोलो होने वाला है कि नहीं और बहुत बड़ा संगर्ष इतना बड़ा संगर्ष है कि एक भी नांगरी का युद्धा का अस्त शस्त नहीं उठाएगा ना चलाएगा भले इस रिंगेबेरपुर के लोग चलाएगा बार चाहे जितना हो जाए लेकिन पलटवार नहीं हो सकता है आयुद्धा की तरव से बोलो भई यह सबसे बड़ी चुनोती है कि नहीं सुरक्षा तो तब रहती है कि जैसे कोई बार करे तो इस बार को बचाने के लिए पलटवार करना पड़ता है क्यों करना पड़ता है लेकिन यहां तो यह इस्तिती है कि पलटवार होना ही नहीं और जब बार ही बार होंगे तो बोले बहुत बड़ी जन्हानी होगी कि नी होगी बड़ी समस्या लेकिन बाहरे भरत धन्य क्या कहना भरत के नेत्रतु में कभी अनोहोनी होई नहीं सकती जहां संत होगा वहां समाज में किसी भी प्रव भरत जैसा संत होना चाहिए भरत की विसेस्ता क्या है? भरत पयोधी गंभीर, समुद्र की तरह गंभीर हैं, बोलो हैं की नहीं? इसका मतलब है कि संत को गंभीर होना चाहिए, संत को कैसा होना चाहिए? गंभीर होना चाहिए, इसलिए भरत के चरित्र को जरूर सुनना चाहिए, खास तोर से सादू संतों कोई सुनना चाहिए और जो सुन रहे हैं भरत का चरित्र वो भलेई भेश से संत नहीं है लेकिन उद्देश से संत जरूर हो जाएंगे ये मेरा विश्वास है क्योंकि ये भरत चरित्र की विशिष्टा है भरत की महिमा है सेना तैयार हो गई इतने में एक सिंग्वेरपूर को विशिथोफें के तर्थ पर एक संत रहता था ब्रद्मां बिल्कुल जर जर शरीड़ था उसका गंगा के चिनारे तप्रस्यार क्यावицिया गंगा का तठ जहां-जहां है वहां सादू जरूर मिलते हैं गणंगा का रहां जहां-जहांšे गंगां हैं वहाँ वहाँ संतों ने अपने आश्रम बना रखें शिंग बेरपुल में भी एक व्रद्ध शाधू रहता था उसकी कान में आबाज पहुची कि इसी घाट पर संगर्श होने वाला है और सूचना आकर के दी गई कि घाट खाली करो जब युद्धि की घोशना होती है तो गाओं के घाओं खाली करो खाली करो खाली करो जो सीमा के आसपास के गाओं है वहाँ जब युद्धि की इस्थिति आती तो खाली करा द क्यों हो रहा है तुम्हें पता नहीं है युद्ध होने वाला है युद्ध किस से युद्ध होने वाला है पाकिस्तान से अरे बोले अयुद्ध्या से कहीं युद्ध होता है कैसे हो तो मूर्ख हो क्या जानते अयुद्ध्या से युद्ध होता है अयुद्ध्या तो अयुद जाए युद्ध तुम्हें पता नहीं है अयुद्ध्या के लोग राम पर आक्मन करने जा रहे हैं राजा का आदेश हुआ है कि सबसे पहले युद्ध शिन्लिवेरपुर के राजा से होगा तब कहीं राम के पास पहुंचेंगे भरत और भरत की शेना भरत के अयुद्ध्या दिखा कि नहीं नहीं है सोच गलत है सोच गलत है दृष्टी तो है दिखाई दे रहा है सेना आ रही है लेकिन दृष्टी कौन अच्छा नहीं है दृष्टी से तो देख रहा है कि सेना तुम्हें लग रहा सेना आ रही है लेकिन यह सेना नहीं आ रही है मैं भी यहां से द तो वो कहता है राजा साहब को समझाओ हमारा दिमाग खरा मत करो यह तो राजा की योजना है रहे हमसे कहने से क्या फाइदा महत्मा की बात हो रही किस से जो जो कहरा गाट खाली करो गाट खाली करो यह दोने वाला है तो वो कहता है कि हमसे मत समझाओ यह तो राजा साहब को जाके समझाओ, राजा साब मान जाएं तो मान जाएं, हमसे कहने से कौन फायदा है, हमें तो आदेस मिला है कि घाट खाली कराओ, इसलिए कहता हूँ बाबा जोपनी हटाओ, हटाओ जोपनी, हटो यहां से, उसने का नहीं नहीं, मैं राजा को भी शमझाओंगा, वो संत अगर होगा, और कौन सा संत, वो संत जो भरत पयोद गंभीर गंभीरता जिसमें होगी, जो वस्तों में समर्पित है श्री राम के लिए, ऐसा संत यदी मिल जाए, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, कि आपके घर में, गाओं में कोई समस्या नहीं रहेगी, लेकिन मै मैं एक और समाधान दे रहा हूँ, आप कहोगे महराज़, ऐसे संत बहुत नहीं है, थोड़े से हैं, तो थोड़े हैं तो वो अंधोरा में क हाय को आएंगे, वो तो हरदवार में रहेगे, या चितरुकूट में रहेंगे, या विन्राबन में रहे, अंधोरा में आके रहे मैं एक बात कहता हूँ साउधानी से सुन लेना ये चरित्र मैं किसके माध्यम से सुना रहा हूँ रामचर्ट मानस के माध्यम से ये प्रशंग जो सारी चर्चाएं हो रही है मैं संत हूँ लेकिन माध्यम किसको बनाय हूँ रामचर्ट मानस को इसलिए मैं कहता हूँ, कोई आवश्चक्ता नहीं है, कि कोई शिद्ध संत समय समय पर आते रहेंगे, आशिरवात देते रहेंगे, लेकिन हमेशा कोई शिद्ध आपके बीच में रहे, तो केबल एक ही सिद्ध होगा अंधोरा का, जो सिद्धेश्वरनाथ विराजमान हैं, स वो हमेशा रहेंगे लेकिन घर-घर में एक गंभीर संत की वाणी आपके घर में हो जाए तो वो संत गंभीर संत की वाणी अगर आपको मिलेगी और समाधान घर-घर का होगा तो वो रामचरत मानस जब घर-घर में होगा तो गंभीर वाणी आपको सुनने को मिलेगी आप रा गंभीर वानी ये रामाइन घर घर में संभाव है कि नहीं हो सकती कि नहीं ये रामाइन कि नहीं सबके पास हो सकती कि नहीं और शमाधान इसमें है तो मैंने देई दिया है आपको शमाधान इसको पढ़ा करो कोई समस्या नहीं रहेगी समस्या आएगी समस्या दूर हो ये मानस समुद्र से भी ज़्यादा गंभी रही बोलो भाई है की नहीं बस अंतर इतना है कि समुद्र में गहराई है और उस गहराई में जब जूबोगे आप जाओगे तो हम मौती मिल जाएंगे सीप मिल जाएंगी क्या मिल जाएंगी संख और सीप मिल जाएंगे लेकिन सब्त कह रहा हूँ राम चर्थ मानस की गहराई में जब डूब जाओगे तो भाव के मौती आपको मिल जाएंगे वही भाव के मौती आपको हंस नहीं परम हंस बना देंगे ये मैं दावे के शाथ कह रहा हूँ इसलिए आज एक संत पहुंच गया जैसे ही वो बुढ़ा महत्मा पहुंचा तो कहा राजा शाहब मेरी बात सुनो राम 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 कहता हुआ पहुंचा तो राम भक्त था निशाद वो बुढ़ो निशाद क्या थे राम भक्त थे तो राम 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 कहते हुए जैसे पहुंचा वो बुढ़ा तो राम भक्त जो होगा वो राम राम कहने वाले से प्रभावित हो जाएगा तो तुरंत निशादने का आईए महाकमा क्या बात है बात ये है कि मेरी बात सुनोगे जल्दी सुनाओ मुझे फुर्शत नहीं किसी बुढ़े की बात नहीं सुनता है संत की बात नहीं सुनता है समझ रहे हो कि नहीं लेकिन स्रंगवेरपुर का राजा राम से जुड़ा हुआ है इसलिए वो बुढ़े की भी बात सुनता है वो संतों की भी बात सुनता है और वो गरंतों की बात भी समझता है जो राम से जुड़ा हुआ होता है लेकिन लंका का लंका वाला का सुनता है एक बुड़े ने कहा तो था मालवंत ने मालवंत ने यही कहा था कि मैं चाहता हूँ कि जिनको तुमने हर मानस की नारी समझ रखा है भगवती सीता को वो आदी शक्ती परामबा हैं उनको लोटा दो प्रवशी राम छमा कर देंगे लोटा दो छमा कर देंगे तो कहता क्या है बूर भाय उनत मरते उतो ही अब जन नयन दिखावस मोही निकल जदा बूरा हो गया नहीं इतना पीठता कि बुद्धी ठिकाने आ ज अब जन नयन दिखावस मोही मालवंतियती सची उसयाने रावण न तो बूरे की बात सुनना अच्छा संत की भी नहीं सुनना चाहेता है अभी आपने कथाओं में सुना होगा हनमान जी जैसा संत समझा रहा था बिंती करों जोर कर रावण सुनाओं मान तज मोर सिखावन अच्छा क्या सुना ना सुना का राम चरन पंक जुर धर हूँ आंखे लाल हो गई अच्छा गुरू ग्यानी मिल गया हमें मृत तो निकट आई खलत होई तेरी मौत तेरे निकट आगई है अब तू मरने वाला है अब बताओ संत से कहरा मरने वाला है और बूरे से कहरा है क कि तुझे बूड़ भैउनत मरते हो तो हनमान जी से कहरा मुर्द तुनकट आई खलतो ही अब कलपना करो आप रावण ना तो संत की सुनना चाहता है ना रावण बूढ़े की सुनना चाहता है लेकिन स्रिंग बेरपुर का राजा निशाद तो राम भक्त है इसलिए संत की भ को रको हमारी सुनो तो रुक जाओ और सुन लो यह मत काओ हटा दिमाग खड़ाब करने आ जाते हो बीचमें हटो ऐसा मत बोलना नहीं तो गढबड हो जायगा सुन लो क्या चाहर बताओं सुनने में परिशानी क्या है जड़ा सुन तो लो क्या कह राए उस निशाद ने उ किसे युद्ध करने जा रहे हैं भरत से क्यों बोले रामपर आक्रमन करने जा रहे हैं भरत किसने कहा है बोले मुझे सूचना मिली है का हमारी भी बात सुन लो क्या बूरेक कह सगुन बिचारी मेरा अनभव मैंने गंगा के किनारे बहुत बरसों तक भजन किया है भजन करते करते आज मेरा शरीर बूरा हो गया है केवल मैंने राम का भजन किया है शरीर मेरा बूरा हो गया है मैंने राम के भजन के प्रताप से अनभव लिया है क्या लिया है अन्भो तुम राम भगत हो राम सका हो राम के चर्णों में तुम्हारा समरपन है मैंने गंगा के किनारे तुम्हारे राज्जी की सीमा में राम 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 कहते हुए राम का अन्भो प्राप्त कर लिया है मैं अन्भो बता रहा हूं क्या अन्भो राम ने ही मुझे भेजा है देखो कितनी अच्छी बात रही राम ने ही मुझे भेजा है जैसे मैंने आप से का नहीं कामता नात नहीं मुझे भेजा है अभी अभी मैंने कहा था किनी कहा था बात आगई किनी आगई किसने भेजा है कामतानाथ ने भेजा है मुझे जो भी संदे सुना रहा हूँ मैं कामतानाथ वगवान का ही सुना रहा हूँ वो जो कहलवा रहे है वही मैं कह रहा हूँ रामने की मुझे भेजा है अच्छा भेजा है रामने हाँ क्या कहा है कह यही कहा है बुढ़ेक कही सगुन विचारी भरत ही मिली एल हुई है रारी और राम ने यही कहके भेजा है कि राम ही भरत मनावन जाही राम ही भरत मनावन जाही राम रूठे हुए राम को भरत मनाने जा रहे हैं और राम का भजन मुझसे कह रहा है कि राम स्वयम कह रहे हैं कि आज भरत मुझे मनाने के लिए आ रहा है यूद्ध करने नहीं जा रहे हैं राम को मनाने के लिए जा रहे हैं निशाद राजने सेना से का रुख जाओ रुखो रुखो सब रुख गए बोलो भई कितना बड़ा संगर्स होने वाला था और संगर्स तलता जा रहा है कि ने तलता जा रहा है भरत का चरित्र तुम्हें प्रेणा क्या दे रहा है यही प्रेणा दे रहा है भरत का चरित्र आज आप भरत चरित्र सुन रहे हैं उसी से आपको ये शिक्षा मिल रही है कि कभी भी कोई संगर्स की योजना बन रही हो अगर कोई बुढ़ा आकड़के उस संगर्स की योजना बन रही है उसको टालने की कोशिश कर रहा है तुम् विचार के बाद फिर उसका विस्तार करो, इतना जरूर करना चाहिए, अगर इतना विचार करने का टैम तुम ले लोगे, तो साइद संघर्स का विस्तार रुख सकता है, प्यारे, ये मेरा विश्वास के राए, संघर्स फिर आंगे बढ़ नहीं सकता है, और विचार नहीं क किस काम की है सोपथ हो गया, पूरा किसी काम की गुसा नहीं रही, बुलो गुसा किसी काम की रही क्या, मैं आप से यह कह रहा हूं, कि घी की मटकी में अगर मख़ी गिर जाए, तो बिकल्प है कि मक्खी निकाल के फेग दो हैं लेकिन मट्क यही पटक दो पूरी गुसा क्या करें गुसा आगई मक्खी क्यों गिरी इसलिए मैंने मट्की पटक तो बेवाखूप हो गी नहीं क्यों भई तुम्हें गुसा आई थी तो मक्खी निकाल के फेग देते क्यों भई भई गुसा आई थी मक्खी क्यों गिरी गुसा आई मक्खी क्यों गिरी तो मक्खी निकाल के फेग दो तो मतकी यही फोड़ दे ही तुमने पूरी अब घी किसी काम का नहीं रहा वोलो किसी काम का नहीं आप बाद में पच्छता रहे हो अरे बड़ा महंगा आइटम था यार आप तो सबही बेकार हो गया आप क्या किया जाए यह ऐसा नहीं करना है गुश्चा आ रही है मक्खी गिर गई मक्खी को नकाल के फिक दो समझ गया हो कि नहीं मटकी फोड़ने की जरुवत नहीं है समझ रहे हो कि नहीं बात को यह भरत जरत आपको प्रेड़ना दे रहा है और संत चरित्र भी जुड़ा हुआ है भरत चरित के शाद क्या जुड़ा है संत चरित्र जुड़ा हुआ है इसलिए आपको यह संत चरित प विचार करने का समय मिल गया कि नहीं अब मुझे करना पड़ेगा इसलिए कहता हूं कि विचार करो ना है किसी भी कारी को करना है तो विचार पहले करो इसके बाद रखे करो बिना विचारे जो पाचें पचताएं काम बिगारें आपनों जग में हो थसाए जग में हो थसाए चित में चेन आवे बोलो भई परेशानी परेशानी उल्धन ही उल्धन है इसलिए बिना बिचारे बिचार पूरवक कारी करना बिना बिचारे काम नहीं करना चाहिए एक बार एक घर के लोगों में ऐसी स्थिती पैदा हो गई कि हम क्या वताव में पूरा काम ही बिगण गया बिना विचार की काम किया क्या एक बड़ी प्रशिद लोग कथा है और उसको दिश्टांत कहलो कुछ भी कहलो ये सब लोग जानते हैं आप भी जानते होगे 15 अगस्त का टाइम था 15 अगस्त को जंडा रोहन होता है क्यों भही स्वतंत्र वटा दिवस बनाया जाता है 15 अगस्त को जंडा रोहन होता है तो उस घर में पूरे घर में सब ब्यवखूप थे और सबसे ब्यवखूप यही थी कि उस मास्तर ने अपने घर के लोगों कोई होस्यार नहीं बना पाया पता नहीं क्या करता रहा चलो समस्या बढ़ी क्या बढ़ी पंदरा अगस्त था उसने अपनी पत्नी शे कहा कि सुनो नए-नए कपड़े बनवाए हैं जरा लेके आओ नए-नए कपड़े बनवाए हैं जरा लेके आओ तो कुर्टा और पजामा बनाया था, कायलाओ पहले पहन के थोड़ा देख लें तबना 15 गश्ट में जंदा रोवन करेंगे, तो पजामा पहना, कुर्टा पहना, पजामा भी बढ़ा, कुर्ता भी बढ़ा, दो बढ़े, कैसा टेलर था मूर्ग, तो पत्नी वोली कोई दिख कुर्ता काट दिया और दो इंची पजामा काट दिया और रख दिया अब उस माश्टर ने कहा कि पत्नी कम बुद्धी की है बहू शुकहदे में तो कहा बहू ये कुर्ता पजामा थोड़ा बढ़ गया है इसको थोड़ा दो-दो इंची अलग कहाओ ठीक है पापा जी बहू ने भी नहीं देखा इसको भी देखना चाहिए था कि क्या पत्नी ने तो काट जी चाने भी दोड़ा दिया अब क्या वतावें उसको चैन नहीं मेला तो अपनी बेटी से जाके बोला बेटी ऐसा है बहू काम में ज़्यादा व्यासठ रहती है बहू जल्दी निकलनाए है दो-तीन इंची पजामा बढ़ा है और कुर्ता भी बढ़ा है इसको भी छाट देना है। तो बेटी ने भी वही काम किया। अब सुबह जब इसनान करके कुर्ता पजामा पहनने लगा तो अंडर भी और बनियान बन गया। न वो कुर्ता रहा न वो पजामा रहा क्या बन गया। अंडर वियर और बनियान बन गया। इमांद बिना विचारे जो करें सो पाचिन पचता है। विचार पूरबकारी करना चाहिए। विचार करो पहले। ठीक से विचार करो, ज्यादा जल्द वाजी करने की जरूरत नहीं है, निशाद राज ने का आप मैं विचार करूंगा, तो जैसे विचार किया, तो महात्मा ने का आप तुम में नरने क्या लिया विचार में, क्या नरने लिया, निशाद राज ने का कि मैंने यही नरने लि इसका मतलब है कि मैं पहले परिक्षा लूँगा भरत की भी परिक्षा लूँगा आयुद्यावासि की भी परिक्षा लूँगा और परिक्षा में अगर उत्रीन हो गए भरत आयुद्यावासि तब तो हम युद्ध नहीं करेंगे और यदि परिक्षा में फैल हो गए हमें सं तो हम मानेंगे नहीं किसी की बात युद्ध करेंगे उस महत्मा ने कहा विचार कर लो अच्छा फिर क्या विचार किया का विचार कर लिया क्या विचार किया बस विचार यही किया कि युद्ध बाद में करूंगा पहले भरस से मिलूंगा पहले होना चाहिए संबाद और समस्या का समाधान नहीं हो रहा है तो बिवाध कहले ही समंधोते की बात सोचो गागर नहीं मानोगे तो फिर बिवाद हो जाएगा पहले बाचीत कर लो बैठके क्यों बाइ तो यही होना चाहिए कि नहीं होना है राम चर्प माना साब को यही सिखाता है मैं लंका की बात भी कर रहा हूँ मैं श्रिंग बेरपुर की बात कर रहा हूँ मैं समत्र के किनारे के नगर की बात भी कर रहा हूँ मैं मुक्ष दाएंगी गंगा के किनारे बसे हुए श्रिंग बेरपुर की बात कर रहा हूँ प्यारे इसलिए मैं कहता हूँ कि आज आज आपको गंगा की तरह पवित्र बनना आपके गाओं में भले ही भागे यती गंगा नहीं आ पाएंगी लेकि राम कथा रूपी गंगा तो आपके गाओं में आई ही तुकी है प्यारे आपका अंधोरा भी गंगा के तर्द पर बस गिया है बोलो बस गिया नी बस गिया राम कथा जहीं सुरशरी धारा तो आज राम कथा रूपी गंगा के किनारे अंधोरा आ गिया है सुनिए जरा समझने की कोशिश करिए बहुत महत्पून बात में आपको बता रहा हूँ आप सब केवर निशाद राज ही राम भक्त नहीं है आप सब जितने बैठे हो सब राम भक्त हो बोलो हो की नहीं अरे वो सिंग्बेरपुर का राजा था आज स्वतंत्र भारत में साब घर घर के राजा हैं अपने अपने घर के सब राजा हैं बोलो हैं की नहीं अपने अपने घर के सब राजा हैं लेकिन तुम राजा हो तुम अपना घर राम कथा रूपी गंगा के किनारे बसाओ बोलो बशाना चाहिए कि नहीं और जब राम कथा रूपी गंगा के किनारे तुम्हारा गाउं बस जाएगा तो बड़े बड़े संत तुम्हारे गाउं में आते रहेंगे किसके माध्यम से रामकथा रूपी गंगा के माध्यम से आज आए हम तो किसके माध्यम से आए जल्दी बोलो रामकथा रूपी गंगा के माध्यम से आए हैं इसलिए आपका गाउं परंपवित्र है हर गाउं में रामकथा रूपी गंगा प्रभाहित होनी चाहिए प्यारे औ कथा रूपी गंगा हर गाउं में प्रवाहित होगी तो बड़े-बड़े संत हर गाउं में आते रहेंगे कोई गाउं साध्यों से वंचित नहीं रहेगा इस बात का विश्वाफ